साथियों, आज हम आपके बीच में लेके आए हैं एक JSSC के माध्यम से लिए गए एक परीक्षा का रिजल्ट, ठीक है, यानी JSSC। आप देख सकते हैं मैं उसके ऑफिशियल पेज में हूँ और आप सभी के बीच में ऑफिशियल पेज को पेश कर रहा हूँ। तो आप सभी को जानकर ये खुशी होगी कि JSSC ने सहायक जो असिस्टेंट था, जो मतलब Lab Assistant का जो परीक्षा हुआ था, उसका रिजल्ट, Final Result आ चुका है। तो उसका Final Result अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर वो दे, मतलब दे दिया है। तो आपको देखना है कैसे, तो उन सभी अभ्यर्थी, अभ्यर्थियों को सबसे पहले धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद जो इस परीक्षा में सफल हुए और सफल होने के बाद वो अपने कर्तव्य को ईमानदारी से पूरा करेंगे। तो चलिए क्या-क्या दिया हुआ है उसको देखते हैं, कौन-कौन से परीक्षा का रिजल्ट आए। तो नोटिस को हम लोग वन बाय वन करके पढ़ते हैं। सबसे पहले नीचे करेंगे स्क्रॉल करते हुए, जो रिजल्ट नंबर टू है सबसे पहले हम इसको देखेंगे। Result for subject biology chemistry J, J L S E Jharkhand lab assistant, ठीक है, कंबाइंड एग्जामिनेशन। तो चलिए यहाँ पे इसको हम टच करते हैं। टच करने के पश्चात ही थोड़ा खुलने में तो होगा, डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड होने के बाद जस्ट वन करेंगे। उसके बाद देख के हम वन बाय वन करके इसको क्लिक करते जाएँगे। इसमें क्या है तो आप देखते रहें। चलिए परीक्षा फल रिजल्ट, झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का रिजल्ट फाइनल आ चुका है। तो इसके बाद नीचे चलते हैं, क्या लिखा हुआ है। झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2023, विज्ञापन संख्या इतना है कि अंतर्गत प्रयोगशाला सहायक रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री एवं प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी, बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान के पदों पर मेधा सा विकल्प के आधार पर चयनित अभ्यर्थी यानी MERIT LIST। क्या MERIT LIST, चयनित अभ्यर्थी अभ्यर्थियों का अनुक्रमांकवार परीक्षा फल। तो ये रोल नंबर वाइज दिया हुआ है। सबसे पहले हम देखेंगे किनका किनका है। चलिए थोड़ा सा स्क्रॉल करके क्या करते हैं और थोड़े नीचे चले जाते हैं। विषय जीव विज्ञान अनारक्षित यानी कि जनरल, जिसमें one zero one zero seven one three seven आप बधाई के पात्र हैं। आपके मेहनत रंग लाया, आप सफल हुए, आपको इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और शुभकामनाएँ। भविष्य में आप इन सभी चीज़ों का ख्याल रखते हुए ईमानदारी से अपने पद एवं कार्य का निर्वाह करेंगे। चलिए one zero two zero six one three seven यही तो जो नहीं देखे हैं वो एक बार अपना मैच कर ले, जो देख लिए हैं उनके लिए भी बहुत बड़ी सूचना है, वो देख लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से देखना चाहते हो देख लें। यहाँ पे इतना टोटल सेवेंटी है, क्या टोटल सेवेंटी है। अंधापन और कम दृष्टि, तो देखिए अंधापन और कम दृष्टि सभी मिला के है। तो यहाँ पे अंधापन और कम दृष्टि का एक है one one two zero five zero और भी ठीक है, यहाँ पे एक दिया हुआ है। चलिए उसके बाद नीचे चलते हैं थोड़ा स्क्रॉल करके। सत्तर है आपका you are में, सत्तर क्या है आपका you are में, अनरिजर्व में आपका सत्तर को सिलेक्शन हुआ है।
अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी, एसटी वर्ग में आपका टोटल अड़तालीस है। पहला one zero one zero eight zero nine seven, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुभकामनाएँ। चलिए अनुसूचित जनजाति जिसमें आपको क्या है, चलिए एससी, एससी वर्ग के लोगों में कुल अट्ठारह है, यानी कि उसमें से आपको बताए थे अड़तालीस है, यहाँ अट्ठारह, और सत्तर था यूआर में, यूआर में सत्तर प्लस फोर्टी एट प्लस अट्ठारह, देखिए सत्तर सा चरकार है एक सौ दस, एक सौ दस और एक सौ बीस, एक सौ बीस, एक सौ तीस, तो छत्तीस हुए टोटल। यहाँ पे अनुसूचित जनजाति अट्ठारह। अत्यंत पिछड़ा वर्ग में देखिए बहरापन श्रवण नहीं सकता, यानी कि या तो सुनने में अक्षमता है, श्रवण अक्षमता, ठीक है, जो सुनने में नहीं सक रहे, चलन नहीं सकता, यानी चलने में वो प्रॉब्लम हो रही है, सेरेब्रल पाल्सी, ये सारे कैटेगरी को मिलाकर यहाँ पे टोटल दस है। क्या है? दस है अत्यंत, यानी बी सी वन में आपका दस को सिलेक्शन किया जाता है। फिर आपका बी सी टू में छः सिलेक्शन होता है, आप देखते जाएं, ठीक है। आप आर्थिक रूप से कमजोर ई डब्ल्यू एस में आपको चौदह को सोलह का सिलेक्शन किया जाता है। अब इसी तरह रसायन शास्त्र में कितना सिलेक्शन है, कुल सतासी है। उसके बाद क्या है, फिर अनुसूचित जनजाति में, अनुसूचित जनजाति में कुल चौवन है, आदिम जनजाति भी शामिल है इसी में। आपका कुल संख्या है एससी अनुसूचित जाति में अठारह है, अत्यंत पिछड़ा में बयालीस है, बी सी वन में सॉरी बारह है, बी सी टू में ग्यारह है, ये लगा लगी कहते इसको। चलिए अब इस नीचे कुछ बातें कहा गई है जिनको एक बार आप सुन ले तो जीव विज्ञान एवं रसायन विषयों के विरुद्ध अधियाचित अधियाचित रिक्तियों के सापेक्ष क्रमशः चौबीस एवं चौदह लंबित रखे गए। यहाँ पे कहा है कि जीव विज्ञान और रसायन शास्त्र यानी कि बायोलॉजी और केमिस्ट्री Lab Assistant के लिए चौबीस और चौदह लंबित रखे गए हैं। कितना? चौबीस और चौदह, यानी कि जीव विज्ञान में चौबीस और चौदह, केमिस्ट्री में चौदह लंबित, माने उनको अभी वेटिंग लिस्ट में रखा गया, उनको और एक मौका दिया जाए, हो सके किन्हीं के साथ कुछ परेशानी हुई होगी तो उनको फिर से पुनः मौका दिया जाएगा, इसलिए उनको लंबित रखा गया। एवं शेष पद, शेष रिक्तियों का परीक्षा फल आयोग के द्वारा आयोजित की जाने वाली द्वितीय चरण के प्रमाण पत्र के जांच कार्यक्रम के पश्चात, यानी कि ये सेकेंड टर्म होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, उसके बाद फिर से एक सूची और निकाली जाएगी, उसके बाद जो शेष बचे हुए उनका फिर से प्रमाण पत्र जांच होगा और उसके बाद सेकेंड लिस्ट आएगा मेरिट का। ये फर्स्ट MERIT LIST है आपसे। कोटिवार अंतिम चयनित अभ्यर्थियों का प्राप्तांक सभी विषयों के अंतर्गत अधियाचिता रिक्तियों के विरुद्ध परीक्षाफल प्रकाशन के उपरांत प्रकाशित की जाएगी। अब जब परीक्षा फल पूर्णतः प्रकाशित हो जाएगी तो सबके प्राप्तांक भी दिए जाएंगे कि कितने मार्क्स में उठाया गया, कितना मार्क्स में verification, सारे चीज़ डिटेल थी। जी हाँ, आप याद रखें। तो यानी कि अभी भी चौदह प्लस चौबीस, तो चौबीस चौदह प्लस चौबीस यानी कि तीस और अड़तीस, थर्टी एट सीट को अभी लंबित रखी है। लंबित उसके बाद सेकंड जो डॉक्यूमेंट VERIFICATION होगी फिर से, उसके बाद फिर एक MERIT LIST आएगा। फिलहाल इसमें और MERIT LIST, ये पहला MERIT LIST है। तो चलिए इस वीडियो पर आपको कैसा लगा सारे MERIT LIST के बारे में बता दिए, जो भी, जो भी जानकारियाँ थी। अगले जानकारी के लिए हम लोग फिर एक और देखते हैं, इसमें शॉर्ट में है, तो उसके लिए क्या करते हैं, थोड़ा सा बैक जाते हैं। चलिए ऊपर में एक और है, देखिए फिजिक्स का, सिर्फ फिजिक्स का। तो फिजिक्स में भी सेम है, आपको ऐसे ही करके स्क्रॉल करना है, जस्ट वन करना है। आपको देखिए सहायक प्रयोगशाला यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है, परीक्षा फल, हम्म, चलिए परीक्षा फल, इसमें देखिए भौतिक शास्त्र, इस पदों पर मेधा सा, यही सेम है, MERIT LIST है। MERIT LIST में क्या है, पचहत्तर है अनारक्षित में, अनुसूचित में इक्यावन है, अनुसूचित जाति में इक्यावन, अनुसूचित जनजाति में एसटी में इक्यावन, एससी में अठारह, अत्यंत पिछड़ा वर्ग में एक है और अत्यंत पिछड़ा टू में सात है, ठीक है, ईडब्ल्यूएस में अठारह है। यहाँ भी सेम चीज़ कहा गया है, यहाँ भी फिजिक्स में छियालीस पदों को लंबित रखा गया है, ठीक है। तो वहाँ चौबीस प्लस चौदह प्लस छियालीस, इसके बाद इसका भी पुनः आयोजन किया जाएगा प्रमाण पत्र का, उसके बाद फिर से फाइनल MERIT LIST आपको दिया जाएगा और वहाँ मार्क्स भी सब कुछ अंकित रहेंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी और अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक दोनों करें। तो जय झारखंड।